और उबरती संगीत प्रतिभाओं को एक बड़ा मंच प्रदान करने के लिए मकसद से अर्मान सिने कार्परेशन नाम से एक निया मुजिक हाउस लाउंच करने की गोशना की गई कंपनी ने कलाकारों को मुजिक वीडियो और प्रमोशन के जरिये आगे लाएगी इस विशे की आज चन्दिगर प्रेस क्लम में की गई आर्पी सिंग जरिया जिए टेश कुंफेंस किती है इदर की करने की विए असी लोगा रमान से ने कोर्पोरेशन कंपनी लॉंच की ती आए इन ने कंपनी है अपनी जगदीश जी जी मेरी कंपनी है गरिमा परक्षन ये जॉएंट आज जसी लोग कठे मिल्टीक टीम में आई है अर्मान से ने कार्पोरेशन को लॉंच किता है तो प्रमोट न्यू शिंगर न्यू टेलेंट है गाए ले लोग हिड़न है जिनना नों कोई नहीं जानता है जिनना पारे किसी नों नहीं बता है वी विल परमोट दूश सिंग मतलब ने जो यूट को अपने मोका दिया हम लोगों ने जो अभी आप वीडियो तिखा रहे थे आपको दिल विच्छो वो निया लड़का था वो पुल जी ने उसको वो ग्रूं किया था इन्हों ने अपने सूडियों में उसको टेने लिए दस साल इनके पास रखे उसमे अपने अपको बिल्कुल एक रहूर बच्चा था जो कैमरा के साथ जाता था उसको ले जागर उने 10 साल अपने इस स्टूडियो में रखा अपने पास में और उसको जिखाया और उसको इस लेवल पे रहा कि उसका अमने टी सीजी में गाना उसका रिलीज हुआ अगर कोई अपने बच्चा इस वीडियो के माद़र में से अपने पास आना चाता है तो वो कैसी आएगा उसको पता होना कि एक कि वाके मुसिक क्या है हम लोग वही तो है कि वो बेसी कली है कि वो टेलेंट के बजाए मच्चा इस ग्ड़ाइब हो कोई को रैप में कला जाता है उसको अगर वह सच में टेलेंटेट है और उसमें लिगता है कि आप जैसे इंबॉर्ण की बच्चे किसी से कभी सीखा नहीं होता सुन के बहुत अच्छा गाते हैं तो अगर लगता है कि वाके में ये बच्चे को एक पर्मोशिन की जुरूरत है तो यह पर्मोट है आप अपने बारे में थोड़ा पताइए कि आपने काम किया है काम मैं हमने मुझे मैंने 89 में से शुरू किया था एज एन एक्टर के लिए तो 89 90 फिर उसके बाद 96 में हम लोगों ने पहली बार सैटलेट चैनल पे पंजाबी नए साल का प्रोगरम हम लोगों ने बढ़ा तो अधिके बहले कभी सैटलेट आफिशनल पर हम लोगों ने जो पैला जर्नातर दूसनी के इस स्ट्री में प्रविट परोगरम का लूज भूम लोगों ने मतलब गवानभ जो में हम लोगों ने एक चैनल शुड़ू अदर यस चैनल शिर्टी का था को यह उसा में तो नाबा में हम लोगों ने शुरू किया था अपने आखाः ओंपरकाश जी जो फिलम ये लेजन्री फिलम अटर थे ओंपरकाशी उन्होंने उसमें बेसिकली वो शीरियल था कि बच्छों को एक चिराग मिल जाता है जिसमें से जिन निकलता है तो हमने ओंपरकाशी करिक अ सुखी जी दूर देशन में सीनियर हैं, ये भी महान से हैं कठेटी शूटिंग में, जी वाद देर फॉर फिटी टू डेज बहुत लंबा शडियू था, तुर्कि बच्चे बड़े हो जाते हैं, उनके हैरस्टायल हुआ, जी लोग कॉंटिनुटी मिंटेन नी हो तुर्किन तुर्किन देर को लोग काम करें और बहुत काम करा हैं, जी जी यज प्रेस कोंफेंस किती है, जी तक की कारना है, की कुछ संदेश जेन अचानने पुसी? जी ये प्रेस कोंफेंस गरिमा प्रोडक्शन से रेलेकिट थी और उन्होंने अभी कुछ फ्यू प्रोजेक्स की अनौंसमेंट की हैं, आस उन पॉसिबल लोग प्रोजेक्स को लोग को देखाना ने लंगे, सो असी गरिमा प्रोडक्शन माल काफी देर को काम कर रहे हैं, और बहुत अधिया लगया, आज भी प्रेस कोंफेंस मतलब इस वर्ट लाइक अ वेरी बीड़फुल एक्स्पिरेंस नाले, सर ने सून मुवी दा भी अनौंसमेंट किते हैं, चेती तनौंग दसाने से लिए मैं थोड़ा जा अबने बारे दोस्तों सी कितों आंदे हों ते करी करी मूवी चे एकरी करी करी गाने किते हैं, मेरा पहला गाना शरीमान जी नालसी गा वद्दा भाई, और काफी बड़ी मतलब एंट्री होई सी मेरी पॉली रोड इंडस्ट्री चे ओदेवाद मैं दोस्तों करीब गाने किते हो यह परिंट शूट्स भी किते होई लिए सो होफुली तुसी अग्यागे देखोंगे मेरे अग्यादा की प्लान है मैं ठोटा अग्यादा प्लान बस तुभून जिवे तुसी देखे आज प्रेस कॉन्फरेंस चे सर ने केया है कि उन जिन्नी जल्वी चेती बॉर्डर्स खोलंगे तैसी Overseas कुछ काफी प्रोजेक् सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें आज प्रकाष्ट तुभून जाओंगे तुसी कुछ नहीं दिल्च मेहनत और आत्म विश्वास लेके एंट्री करो काना हुए मतलब तुसी जिन्ना स्ट्रगल करूंगे और वदियार पसी अपना 100% दोगे ज़रूर पानुबाब ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अज प्रकाष्ट टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें